अध्याय दो हे मेरे बाल को, मैं ये बातें तुम्हें इसलिए लिखता हूँ, कि तुम पाप ना करो, और यदी कोई पाप करे, तो पिता के पास हमारा एक सहायक है, अर्थार्थ, धार्मिक, यिशु, मसी, और वही हमारे पापों का प्रैश्चित है, और केवल हमारे ही नहीं, वरन सारे जगत के पापों का भी, यदी हम उसकी आग्याउं को मानेंगे, तो इससे हम जान लेंगे, कि हम उसे जान गए जो कोई यी कहता है, कि मैं उसे जान गया हूँ, और उसकी आग्याउं को नहीं मानता, वे जुटा है और उसमें सत्य नहीं पर जो कोई उसके बजन पर चले उसमें सच मुझ परमेश्वर का प्रेम सिध्ध हुआ है हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं जो कोई ये कहता है कि मैं उसमें बना रहता हूं उसे चाहिए के आप भी वैसा ही चले जैसा वह चलता था हे प्रियो मैं तुम्हें कोई नई आज्या नहीं लिखता पर वही पुरानी आज्या जो आरंब से तुम्हें मिली है ये पुरानी आज्या वह वचन है जिसे तुमने सुना है फिर मैं तुम्हें नई आज्या लिखता हूँ और ये तो उसमें और तुम्में सच्ची ठहरती है क्योंकि अंधकार मिटता जाता है और सत्य की जोती अभी चमकने लगी है जो कोई ये कहता है के मैं जोती में हूँ और अपने भाई से बैर रखता है वह अब तक अंधकार ही में है जो कोई अपने भाई से प्रेम रखता है वह जोती में रहता है और ठोकर नहीं खा सकता पर जो कोई अपने भाई से बैर रखता है वह अंधकार में है और अंधकार में चलता है और नहीं जानता कि कहां जाता है क्योंकि अंधकार ने उसकी आँखें अंधी कर दी है हे बालको मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ के उसके नाम से तुम्हारे पाप शमा हुए हे पित्रो मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ के जो आदी से है तुम उसे जानते हो हे जवानो मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ कि तुमने उस दुष्ट पर विजय पाई है हे लड़को मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है कि तुम पिता को जान गए हो हे पित्रो मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है कि जो आधी से है तुम उसे जान गए हो हे जवानों मैंने तुम्हें इसलिए लिखा है कि तुम बलवंत हो और परमेश्वर का वचन तुम में बना रहता है और तुम ने उस दुष्ट पर जय पाई है तुम ना तो संसार से और ना संसार में की वस्तून से प्रेम रखो यदि कोई संसार से प्रेम रखता है जो उसमें पिता का प्रेम नहीं है क्योंकि जो कुछ संसार में है अर्थार्थ शरीर की अभिलाशा और आखों की अभिलाशा और जीवी का का घमन वो पिता की ओर से नहीं परंतु संसार ही की ओर से है और संसार और उसकी अभिलाशाएं दोनों मिटते जाते हैं पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सरवदा बना रहेगा हे लड़को यह अंतिम समय है और जैसा तुमने सुना है कि मसीही का विरोधी आने वाला है उसके अनुसार अब भी बहुत से मसीही के विरोधी उठे हैं इससे हम जानते हैं कि यह अंतिम समय है वह निकले तो हम ही मेंसे पर हम्मे के थे नहीं क्योंकि यदी हम्मे के होते तो हमारे साथ रहते पर निकल इसलिये गए कि यह प्रकट हो कि वह सब हम्मे के नहीं हैं और तुम्हारा तो उस पवित्र से अभिशेख हुआ है और तुम सब कुछ जानते हो। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा के तुम सत्य को नहीं जानते हो। पर इसलिए के उसे जानते हो। और इसलिए के कोई जूट सत्य की ओर से नहीं। जूटा कौन है केवल वह जो येशू के मसी होने से इंकार करता है और मसी का विरोधी वही है जो पिता का और पुत्र का इंकार करता है जो कोई पुत्र का इंकार करता है उसके पास पिता भी नहीं जो पुत्र को मान लेता है उसके पास पिता भी है जो कुछ तुमने आरंभ से सुना है वही तुम में बना रहे जो तुमने आरंभ से सुना है यदि वह तुम में बना रहे तो तुम भी पुत्र में और पिता में बने रहोगे और जिसकी उसने हमसे प्रतिग्या लिए वो अरंत जीवन है मैंने ये बातें तुम्हें उनके विशय में लिखी है जो तुम्हें भरमाते हैं और तुम्हारा वह अभिशे जो उसकी ओर से किया गया तुम में बना रहता है और तुम्हें इसका प्रयोजन नहीं के कोई तुम्हें सिखाए बरन जैसे वह अभिशेग जो उसकी ओर से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है और यह सच्चा है जूटा नहीं और जैसा उसने तुम्हें सिखाया है वैसे ही तुम उसमें बने रहते हो निदान हे बाल को उसमें बने रहो के जब वह प्रकट हो तो हमें हियाव हो और हम उसके आने पर उसके सामने लज्जित ना हो यदि तुम जानते हो के वह धार्मिक है तो यह भी जानते हो के जो कोई धर्म का काम करता है वह उससे जनमा है झाल झाल